Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Very good morning to all of you. So हम फिर से जुड़ चुके हैं अपने इंग्लिश के धमाकेदार सेशन के साथ, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं cloze test with vocab. Vocabulary का सबसे बड़ा कंफ्यूजन भी रहता है, vocabulary का सबसे बड़ा टेंशन भी रहता है, और vocabulary ही है जिसने कहते हैं ना हमारा जीना दुश्वार कर दिया है। तो उस जीने को दुश्वार हम नहीं समझते हैं, क्यों? क्योंकि हम सीखे कुछ इस तरीके से कि vocabulary हमारे लिए इतनी आसान हो जाए कि हमारे लिए वो एक कहते हैं ना कि कांटे की तरह हमें चुभे नहीं, बल्कि एक गुलाब की तरह वो हमें बहुत अच्छी लगने लगे। तो vocabulary को अच्छे से सीखेंगे विद cloze test. तो डबल रिवीजन आज हम करने वाले हैं cloze test का भी और vocabulary का भी। फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए सो that बाकी एस्पायरेंट्स भी क्या हो हमारे साथ ज्वाइन कर ले सेशन को। और cloze test तो आप लोगों को पता है कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी से शेयर कर दीजिए। और do mark your digital attendance, मतलब डिजिटल अटेंडेंस मार्क करना ना भूले, means you have to like the session, right? तो जल्दी से सेशन को लाइक भी कर दीजिए जैसे ही सेशन को आप ज्वाइन करिए, और उसके बाद शेयर कर दीजिए। अंशिका वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को विद द बैचेस। फिफ्टींथ ऑफ मार्च से ऑलरेडी एक बैच स्टार्ट हो चुका है बैंक का, जिसका टाइमिंग है एट टू टेन ए एम। अभी भी गाइस टाइम है, फाइव डेज हो चुके हैं, ठीक है, जिसमें से फोर क्लासेस आपकी हो चुकी है, बीच में संडे था, ठीक है। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, कुछ अभी छूटा नहीं होगा, अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है, तो आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। और for further details you can contact on these numbers, आप इन नंबर्स पे कांटेक्ट करके बाकी जानकारी भी ले सकते हो। ओके एवरीवन, चलिए स्टार्ट करते हैं अपना session with a beautiful quote. But before that we'll move further with the homework question. Last class में हमने एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था कि which of the following words is most similar in meaning as bemused. So first of all you must know the meaning of the bemused. Bemused का मतलब होता है, देखो mused, mused से कुछ ऐसा नहीं लग रहा है कि कुछ कंफ्यूजिंग सा है, है ना? तो इसका मीनिंग क्या होगा? Bemused का मतलब होता है दैट इज कंफ्यूज्ड, जो टोटली कंफ्यूजन से रिलेटेड होता है, ठीक है। अब हमें ऑप्शंस में क्या दिए हुए थे? अनएम्बिगुअस, लूसिड और अनइक्विवोकल। तो अनएम्बिगुअस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम इस तरीके से कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा लोगों से या एक एक से ज्यादा इंटरप्रिटेशन जो होता है वो उसके लिए ओपन ना हो, not open to more than one interpretation. फिर बात करते हैं ल्यूसिड की। तो ल्यूसिड वर्ड बहुत इजी है, ये तो इजी है तो इसको हम बोलते भी हैं इजी टू अंडरस्टैंड। इसको हम क्या बोलते हैं? इजी टू अंडरस्टैंड, ठीक है। अब अनइक्विवोकल तो एकदम इससे अलग हो गया, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा नन ऑफ द अबव, यानी option number four is the correct answer, क्योंकि इसमें से इसका कोई भी सिमिलर मीनिंग हमें देखने को नहीं मिला, ठीक है। एंड जो चैंपियंस है जिन्होंने इसका करेक्ट आंसर दिया है वो है अभिषेक सिंह, लोकुश, आशीष यादव ने तो मुझे सर ही बना दिया। I know थोड़ा सा मेरी वॉइस लगती होगी सर की तरह ना, इसलिए उन्होंने बोल दिया, बट अप्रिशिएटिंग इट तो इट्स गुड, ये आप सबका प्यार है और क्या है, है ना।
सो वीके सस्पैन ने भी नन ऑफ दीज दिया था, नितिका ने भी वही करेक्ट आंसर दिया था, रिया ने भी करेक्ट आंसर दिया था और सुरभि ने भी करेक्ट आंसर दिया था। So all have answered correctly, well done champions, आप लोग एकदम अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे हो, बहुत अच्छा लग रहा है देख करके। Vishal Verma very very good morning. जल्दी से फटाफट से सेशन को शेयर कर दो, बाकी एस्पायरेंट्स जल्दी से जुड़ जाएं भाई, क्योंकि वोकैब का सेशन स्टार्ट होने वाला है। vocabulary तो सीखनी है, कुछ बहुत सारे नए वर्ड्स ऐसे हैं जो आपके आरबीआई असिस्टेंट का एग्जाम हो, ibps po का एग्जाम हो, ठीक है, या आरआरबी का एग्जाम हो, उन सभी में ये वोकैब्स कई बार पूछी जा चुकी है। सो उन्हीं वोकैब को एक बार हम रिवाइज करेंगे। Riya ma'am very good morning, very good morning. Starting our day with the quote of the day, with a beautiful smile and with a beautiful morning, right? आज की सुबह काफी अच्छी है, बारिश हो रही है and weather is just awesome, seriously, है ना। वेदर तो बहुत अच्छा है, तो पढ़ने में भी एक आ, अच्छा लगा। हमारा चाय पकौड़े साइड में रख लिए, मोबाइल खोल लिया, लेक्चर ओपन कर लिया और इंग्लिश हम पढ़ रहे हैं, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। So today's quote is 99% of the failures come from people who have the habit of making excuses. देखो ये बात एकदम एकदम 100% सही है कि जो 99% फेलियर्स होते हैं ना, 1% को छोड़ देते हैं हर केस में, है ना, लेकिन 99% जो फेलियर्स होते हैं वो उन्हीं लोगों के साथ होते हैं जो हमेशा एक्सक्यूजेस बनाते हैं। जैसे अगर अभी आपसे कह दिया जाए कि सुबह डेली उठ के आपको योगा करना है या एक्सरसाइज करना है, you will feel healthy, you will be healthy, right. तो यहाँ पे इतने अरे मुझसे सुबह उठा नहीं जाता, रात में 12-1 बजे तक तो सोते हैं, सुबह कैसे उठे, तो एक्सक्यूजेस जहां आए वहां आपके काम पे इफेक्ट पड़ा। आप अगर एक्सक्यूजेस देने लगते हैं ना तो आपका कभी कोई काम नहीं हो सकता। अगर आपसे अभी कहा जाए कि इतना टाइम हो गया, सिलेक्शन नहीं हो रहा है, क्या हो गया है, अरे पिछले साल एग्जाम दिया था उसमें 2 मार्क्स मेरे रह गए, अब कर तो रहे हैं प्रैक्टिस, है ना, और हो जाएगा एग्जाम, तो ये एक एक्सक्यूजेस है। पढ़ाई के लिए घर में हमें जब कोई बोलता है तो हम कहते हैं अरे अभी कर लेंगे, तो ये एक्सक्यूजेस जितने भी लोग करते हैं वो लोग 99% फेलियर्स उन्हीं में से होते हैं, और 1% जो सक्सेस पाते हैं उनके पास कोई भी एक्सक्यूजेस नहीं होते हैं। वेदर कुछ लोग ऐसे हैं जो जॉब करते करते अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ हाउस वाइफ्स ऐसी होती हैं जो अपने घरों का काम, और हाउस वाइफ का काम आप लोग समझ लो कितना ज्यादा होता है, ठीक है, तो वहां पे वो अपना काम भी कर रही होती है एंड वो अपनी पढ़ाई भी कर रही होती है, बच्चों को देखना, घर को देखना, इन लॉज को देखना, सभी लोगों को देखना, उसके बावजूद भी अपना सिलेक्शन पाना। सो क्या वो वो किससे एक्सक्यूजेस करें, है ना। तो डोंट मेक एक्सक्यूजेस, अच्छे से प्रैक्टिस करना है, अच्छे से पढ़ाई करनी है और आगे बढ़ना है, ठीक है। Tanu ma'am very very good morning. So very good morning all of you. मैं शालिनी mahendras आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। और now we are going to start our session with the vocabulary part. So are you all ready guys? If you all are ready just raise your hand in the comment box section, जिससे कि हम सेशन की शुरुआत कर सके, vocabulary पढ़ सके। रेडी हैं आप लोग? जल्दी से raise your hand in the comment box section. Fast fast everyone, share कर दो सेशन को, मैं भी जा रही हूं शेयर करने।
आप लोग भी फटाफट से शेयर कर दीजिए, फटाफट से शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलो भाई, तो यहाँ पे मैंने कर दिया ये शेयर, देखो ये हो गया शेयर मेरे से, थोड़ा मोबाइल स्लो काम करता है। Anshika is ready, okay Anshika, okay Anshika भी रेडी हैं और बाकी लोग भी रेडी हैं, तनु भी रेडी हैं, ठीक है, ओके। और कौन कौन रेडी है भाई? सभी लोग रेडी हो जाओ, एक दो लोग को नहीं रेडी होना है, सभी को होना है, जितने भी दे आर वॉचिंग लाइव। चलो, तो starting our session with the vocabulary and the first vocabulary is disport. देखो अभी तक हमने डिपोर्ट सुना था, डिपो जो होते हैं ना वो होता है कि एक जगह से दूसरी जगह डिपोर्ट कर देना, but disport is something related to enjoyment, है ना। डिस्पॉट क्या है? एंजॉयमेंट से रिलेटेड है, जिसका मीनिंग होता है it's kind of a entertainment, a form of entertainment, है ना। एंजॉयमेंट का, अम्यूजमेंट का ही एक तरीका है जिसे हम बोलते हैं डिस्पॉट, राइट। इसके सिनोनिम्स क्या है? प्ले और अम्यूजमेंट। मैम वो कैब की पढ़ लिया, कुछ ग्रामर करवा देते तो, अरे बिल्कुल रिया, बिल्कुल ठीक है। cloze test अभी हम करेंगे, ये आपके वो कैप्स इंपॉर्टेंट वो कैप्स हैं, सो उनको हमने छाट करके लेकर के आए हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आपका इसका एंटोनिम कॉज क्या हो जाएगा? बोर्डम। अब आप बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं, बहुत ज्यादा खुश हैं, उसके बाद आप बहुत ज्यादा बोर हो गए, तो वो हो गया इसका एंटोनिम। और इसका सेंटेंस क्या है? At that season the males assemble, उस सीजन में जो जितने भी मेल्स थे वो असेंबल हुए, in numbers varying from 12 to 20 on certain trees and there disport themselves. वो आपस में क्या कर रहे थे? एंजॉय कर रहे थे, so as to display their magnificent plumes in presence of the females. मतलब एक अपना चार्म दिखाने के लिए they were enjoying themselves, right. तो यहाँ पे क्या हुआ? डिस्पॉट का मतलब it's a form of entertainment. Next word is antithesis. Antithesis का मतलब ही होता है उल्टा, यानी कि अपोजिट, है ना। उसका क्या मतलब होता है? अपोजिट, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इसका हम मतलब देखें तो बताइए क्या होगा? अपोजिट, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जैक्ट अपोजिट, यानी कि एंटीथेसिस का मतलब क्या होगा? जस्ट उसका उल्टा, एग्जैक्ट अपोजिट जो होता है, यानी कि कॉन्ट्राडिक्टरी हम बोल सकते हैं, कन्वर्स बोल सकते हैं। कहते हैं ना कि ओपिनियंस में बिल्कुल अलग अलग ओपिनियंस है, है ना, बिल्कुल मैच ही नहीं कर रहे, तो उसे हम बोलते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी और कन्वर्स। और एंटोनिम क्या हो जाएगा? जो सेम हो, सिमिलर हो, ठीक है। And sentence is my sister is the antithesis of my brother. My sister is cheerful and enthusiastic while my brother is serious and disciplined. अब यहाँ पे एंटीथेसिस में जो उनकी पर्सनालिटीज हैं, जो उनका बिहेवियर है, उसमें वो कॉन्ट्राडिक्ट करते हुए एक्सप्लेन कर रहे हैं। Clear? Next word is vitriolic. Now vitriolic का मतलब क्या होता है? विट्रियोलिक आपने वर्ड में भी ना सुना हो या सुना भी होगा, ठीक है। तो विट्रियोलिक का मतलब होता है that is very bitter, full of hatred, मतलब जो एकदम कड़वाहट भरा होता है, बिटरनेस होती है, है ना, जो एकदम नफरत की निगाहों से देखता है, है ना, जिसके अंदर एकदम कहते हैं ना आ, बहुत नेगेटिव सी वाइब्स रहती हैं, उसे हम बोलते हैं vitriolic. And synonyms are antagonistic और कॉस्टिक। उन्हें हम क्या बोलते हैं? एंटागोनिस्टिक और कॉस्टिक। एंटोनिम्स इसके क्या हो जाएंगे? जो बहुत काइंड है, नाइस है, हमारे साथ अच्छा बिहेव कर रहे हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट इसका आंसर क्या हो जाएगा? Kind and nice, antonym. And इसका सेंटेंस क्या हो जाएगा? The debate between the two was heated, मतलब दोनों के बीच में जो डिबेट चल रही थी बहुत हीटेड आर्ग्यूमेंट थी। Ma'am antonyms and antithesis, antithesis में क्या डिफरेंस है? सेम है सूफी, डोंट वरी, है ना। And vitriolic and thus they attracted the attention of everyone in the park, क्योंकि they were just full of hatred. अब दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट हो रही थी ना, तो एकदम नफरत, जब किसी से हम बहुत ज्यादा नफरत करते हैं तो हमारे जो आर्ग्यूमेंट्स होते हैं वो उसी वे में जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं, vitriolic, that is full of hatred, right everyone. Moving further with the next word, now compendium. Now compendium का आपने रिलेटेड वर्ड सुने होंगे, but compendium is some kind of different word जिसका मतलब होता है अब्रिजमेंट। अब्रिजमेंट की बात करें तो यानी कोई चीज बहुत कंसाइज हो, है ना, कोई चीज जो बहुत कंसाइज होती है बट बट उसमें डिटेल्ड इंफॉर्मेशन होती है, है ना। कोई चीज जो बहुत कंसाइज होती है but it has a detailed information, right, तो उसे हम बोलते हैं अब्रिजमेंट और कॉम्पेंडियम। जैसे कि ब्रीफ और एब्स्ट्रैक्ट भी इसके सिनोनिम्स कहे जा सकते हैं, है ना। कहते हैं कि टेल मी इन ब्रीफ, तो उसे हम बोलते हैं। एंटोनिम इसका क्या होगा? जो बहुत लेंदी हो, जिसमें बहुत सारी चीजें लिखी हो। जैसे जब हमें ऐसे लिखने को आता है तो हम उसमें क्या कहते हैं, बहुत लेंदी ऐसे लिखना है। अगर टेन मार्क्स का है तो कम से कम टेन पेजेस लिख डालो, है ना। तो ये इसका एंटोनिम हो गया। सेंटेंस देखें, A yearbook often contains the compendium of interesting and fun stories about the members of the graduating class. जो ग्रेजुएटिंग क्लास के मेंबर्स होते हैं उनके बारे में कुछ स्टोरीज लिखी होती है, तो वो कॉम्पेंडियम होता है। That is a abridgement और concise with detailed information, right everyone. तो कॉम्पेंडियम का मतलब समझ में आया सभी को? एवरीबॉडी आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, that is irascible. Irascible word क्या होता है? इरेसिबल का मतलब होता है दैट इज वेरी क्रैबी, जो किसी को एकदम गुस्सा दिलाने पे मजबूर कर दे, बहुत इजीली गुस्सा हो जाता है। जैसे उसको जरा सा आपने आ, कुछ टीजिंग वर्ड भी बोल दिया ना, तो ही may he just got angry, है ना, वो गुस्सा हो गया, ही और शी, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Crabby. Irascible is something crabby, right. और सिनोनिम इसके हो जाएंगे क्रैंकी और फिर्स्टी, है ना। क्रैंकी बहुत क्रैंकी नेचर का है, जैसे हम बोलते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाना, बहुत जल्दी अपसेट हो जाना, तो वो हो जाता है क्रैंकी और फियर्सटी। एंटोनिम इसका क्या हो जाएगा? That is very cheerful, pleasant, है ना, तो वो उसका क्या हो जाएगा? एंटोनिम हो जाएगा। अब इसका सेंटेंस अगर देखें तो he was a little quick tempered, मतलब वो थोड़ा सा जल्दी से गुस्सा होने वाला, कहते हैं ना short tempered type of, and irascible, and people were apt to think him cross and crabbed, but he had a kind heart. लेकिन उसका क्या है, बहुत काइंड हार्टेड भी है, ठीक है। तो क्रैबी का मतलब समझ में आया? तो you can use this word in your daily life also, है ना, अपनी डेली लाइफ में भी ये वर्ड्स आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज कॉन्स्ट्रू। Now कॉन्स्ट्रू का मतलब क्या होता है? That is very, uh, you know deduce करना और एक्सप्लेन करना बहुत डिटेल्ड इंफॉर्मेशन के साथ, ठीक है। कंसाइज इसको भी हम बोल सकते हैं, डिफाइन करना या ट्रांसलेट करना। और एंटोनिम क्या हो जाता है? जस्ट मिसअंडरस्टैंड कर देना, कंफ्यूजन क्रिएट कर देना, ठीक है, तो वो उसका एंटोनिम हो जाएगा। सेंटेंस में देखो, देखो जैसे लिखा हुआ है, the law has always been construed. Law हमेशा क्या होता है? बहुत डिड्यूस और एक्सप्लेनेबल होता है, as permitting the behaviour for which the neighbour has been arrested, मतलब वो एक्सप्लेन करते हुए कि जिस चीज कारण नेबर को अरेस्ट किया गया। Is that clear everybody? Now moving further with the next word, that is acrid. Now acrid word आपने काफी बार सुना होगा, ये आपके एग्जाम में भी आ चुका है। सो एक्रिड का मतलब होता है बिटर और सोर टू टेस्ट, मतलब कड़वा, है ना, जो बहुत अनप्लीजेंट टेस्ट होता है। अनप्लीजेंट टेस्ट के लिए हम इसको बोल सकते हैं एक्रिड को, ठीक है, क्या बोल सकते हैं? अनप्लीजेंट, ठीक है। उसके बाद इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? दैट इज पंजेंट और स्टिंजिंग होता है बहुत, है ना, तो उसे हम बोलते हैं एक्रिड। एंटोनिम इसके क्या है? सेवरी और डिलीशियस, बहुत अच्छा, बहुत प्लीजेंट सा है खाने में, है ना, तो वो हो जाएगा। Sentence is long after the forest fire had been put out, I could sense the acrid stench of smoke in my nostrils. मतलब जब आग लगने के बाद का जो धुआं होता है ना, जो स्मोक होता है ना, दैट इज वेरी अनप्लीजेंट, है ना, तो वो बहुत एक्रिड होता है, तो उसके लिए हम यूज कर सकते हैं acrid. Next is last word, cheapskate. Now cheapskate आपका बहुत आ, कह सकते हैं इंपॉर्टेंट वर्ड है। चीप स्केट का मतलब होता है दैट इज वेरी माइजर और स्टिंजी पर्सन, है ना। माइजर और स्टिंजी पर्सन जो होते हैं उन्हें हम बोलते हैं चीप स्टेक। ये कहते हैं ना कि he is kind of a cheap steak, है ना, तो यानी कि बहुत माइजर पर्सन है, बहुत स्टिंजी पर्सन है, अनप्लीजेंट, है ना। और इसके सिनोनिम्स में आपको देखो नए वर्ड्स मिले हैं। इन पर्सन को आप स्क्रूज भी बोल सकते हो और पेनी पिंचर भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? पेनी पिंचर और स्क्रूज। एंटोनिम इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा, that is spendthrift, right. And sentence is a cheapskate who lived like a pauper, she was reputedly the wealthiest woman in America at the time of her death. अपने डेथ के समय वो सबसे ज्यादा वेल्दिएस्ट वुमेन थी, ठीक है। Clear everybody? So that was all about vocabulary. Now moving further with the cloze test. Cloze test के लिए अब आप सब लोग रेडी हो जाइए। There is a passage in front of you all. I am just giving you all a 1 minute to read it out fast. जल्दी से इसको रीड करिए, then we'll start doing questions based on it. जल्दी से ये आपका एक पैराग्राफ दिया हुआ है, हर ब्लैंक के अगेंस्ट एक वर्ड भी दिया है, यानी कि आपको जब आगे जाके ऑप्शंस मिलेंगे तो 4 ऑप्शंस मिलेंगे and last option will be no correction required. तो अगर ये वर्ड इसमें फिट होता है तो इट्स ओके, नहीं होता है then will choose from the options, right everyone? Just read it out fast, जल्दी से रीड करिए, you all have, uh, 1 minute. Share कर दो। हाँ वो कैप्स अच्छे थे, एकदम डिफरेंट थे एक्चुअली। cloze test बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी तरीके के आपको इससे रिलेटेड आपको cloze test एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अभी जी भर के प्रैक्टिस कर लो, जैसे ही नोटिफिकेशन आउट होगा ना, बस हम लोग मॉक टेस्ट लगाएंगे लगातार। Done reading? Once you have done reading, just tell me so that I can move further. Fast everyone. Okay, done. Done. Okay, अब आगे का ये passage है, लास्ट, लास्ट पैराग्राफ, इसको पढ़िए, फिर आराम से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। I hope it's done. Fast reading करनी है, फास्ट रीडिंग, इससे रीडिंग भी आपकी इंप्रूव होगी।
चलिए बढ़े आगे, चलिए बढ़ते हैं हमने स्टार्टिंग के पैराग्राफ की तरफ, पहले फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ब्लैंक की तरफ। So here it is written, the battle of Rorke's Drift took place in South Africa on 22 January 1879। मतलब एक बैटल, एक युद्ध हुआ था जो रूर्की, रोर्कीज ड्रिफ्ट में था, that took place in South Africa and is celebrated as one of the world's most remarkable military engagements. पहली बात बताओ कि जब कोई युद्ध होता है, कोई बैटल होती है, तो क्या उसको सेलिब्रेट करते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें यहां से ये पता चल गया कि this word is inappropriate over here. अभी हम ऑप्शंस देंगे, then you have to fill. पहले पढ़ लेते हैं। It was to be praised in 1964 with the release of the film Zulu. जो Zulu फिल्म रिलीज हुई थी, ठीक है, उसके लिए यहाँ पे बोला गया कि वो जो बैटल हुई थी it was to be praise, मतलब उसकी प्रशंसा करनी चाहिए 1964 with the release of film Zulu, giving Michael Caine his first major screen role. Now Britain was sceptical on expanding its territory and influence in South Africa in the 1870s and declared war on the kingdom of Zululand. मतलब Zululand में उन्होंने war declare कर दिया था। ठीक, अब हमें फर्स्ट ऑप्शन की तरफ चलते हैं, तो यहां पे आपके सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं, जल्दी से बताइए कि क्या आंसर हो सकता है इसका। The Battle of Rorke's Drift took place in South Africa on 1879 and is celebrated as one of the world's most remarkable military engagements. So यहाँ पे celebrated तो नहीं होगा, ये तो सबको पता है। So what will be the correct answer? Overlooked, recapturing, neglected or remembered? What will be the answer? VK Spider is, is saying option number 4. Okay. Anyone else? रिया भी कह रही है मैम रिमेंबर होगा, सूफी भी यही कह रहे हैं। गुड मॉर्निंग वीके स्पायरन। चलो देखते हैं। ओवरलुक्ड का मतलब होता है that is, uh, you are failed to notice, है ना। ओवरलुक्ड का मतलब होता है फेल्ड टू नोटिस, मतलब किसी चीज को आप नोटिस नहीं कर पाए, तो यहाँ पे ओवरलुक्ड तो अप्रोप्रिएट नहीं है। रिकैप्चरिंग मतलब दोबारा से उस मोमेंट को रिकैप्चर करना, तो ये भी एकदम अलग हो गया। निग्लेक्ट करना मतलब किसी चीज को अवॉइड कर देना, तो ये भी यहाँ पे नहीं आएगा। तो ऑब्वियस सी बात है वो एक ऐसा युद्ध था, एक ऐसी बैटल थी जो यादगार रह गई, रिमेंबर्ड एज, याद की जाती है one of the world's most remarkable military engagement, जिसमें सबसे ज्यादा मिलिट्री एंगेजमेंट्स हुआ था। हेंस हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा option number 4 as the correct answer. Now moving further with the blank number 2, लिखा हुआ है it was to be praised in 1964 with the release of the film Zulu. So what will be the option here?
जो बैटल हुई है वो प्रशंसा, प्रेज की जगह कौन सा वर्ड हो सकता है या प्रेज इज करेक्ट? जल्दी से आंसर करिए एवरीबॉडी, क्या होगा इसका आंसर ब्लैंक नंबर टू में? Option number two have been answered, memorised. Riya memorised, memorialise हो सकता था, बट यहां पे लिखा है टू बी, यानी कि ईडी फॉर्म ऑफ वर्ब आनी चाहिए, तो मेमोरियलाइज भी हो जाता। उसको यादगार कहते हैं ना, उसको एक उसके लिए रिस्पेक्ट दिखाना, उसको यादगार बना देना, है ना। इट वॉज टू बी मेमोरियलाइज्ड अगर होता वर्ड तो हो सकता था, बट यहां पे ईडी फॉर्म नहीं है, दैट इज वाई ये नहीं होगा। सेलिब्रेटिंग तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ये तो सभी को पता है। डिसऑनर्ड, भाई क्यों डिसऑनर करेंगे, डिसरिस्पेक्ट थोड़ी ना करेंगे। तो हेंस हमारे पास बचा आंसर कॉमेमोरेटेड, जिसका मतलब क्या होता है, recall and show respect for something, है ना। कॉमेमोरेटेड का मतलब होता है रिकॉल या शो रिस्पेक्ट फॉर समथिंग, ठीक है। तो यहां पे हमारा हो गया ऑप्शन नंबर टू करेक्ट। चलो moving further with the blank number three. अब ब्लैंक नंबर थ्री में आते हैं और ये रहा आपके पास ब्लैंक नंबर थ्री। ये ऑप्शंस है, लिखा हुआ है Britain was sceptical on expanding its territory and influence in South Africa in the 1870। यहां पे क्या होगा, what will be the answer? मैं बोर्ड से साइड में हूं, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। In blank number three what will come here, which option will be appropriate in the blank number 3? Again B, okay. Anyone else? Sufi is saying ma'am option number 3, okay. VK Spine कह रहे हैं ऑप्शन नंबर 2। थोड़े वेरिएंसेस है, चलिए जान लेते हैं। यहां पे क्या लिखा हुआ है, हेजिटेंट। हेजिटेंट का मतलब क्या होता है, बहुत अनश्योर होना, यानी कि टेंटेटिव हो जाना, है ना। तो हम इसको अनश्योर लिख के चलते हैं, ठीक। अब आता है एनग्रॉस्ड। एनग्रॉस्ड का मतलब यहां पे क्या होता है, यानी कि जब पूरा पूरा अटेंशन अपनी तरफ खींच लेना, तो आप इसको बोल सकते हो एब्जॉर्ब all the attention. ये भी देखो आपकी vocabulary तैयार हो रही है, ठीक है, एब्जॉर्ब ऑल द अटेंशन। अब बात आती है इंटेंट की। जब इंटेंट की बात करें तो इसका मतलब क्या हो गया कि, uh, he was determined to do something, जैसे हम बोलते हैं ना, uh, इंटेंशन जैसे हम बोलते हैं, intent is related to intention. तो ब्रिटेन क्या था, वाज इंटेंट ऑन एक्सपैंडिंग, मतलब वो सोच रहा था, वो उसका एक ऐसा इंटेंशन था कि वो एक्सपैंड करेगा, बढ़ाएगा अपनी टेरिटरी को और and influence in South Africa, और सब साउथ अफ्रीका के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दैट विल बी इंटेंट, जिसका मतलब होता है डिटरमाइंड टू डू समथिंग, ठीक है, इंटेंट हो जाएगा यहाँ पे। अब बात करते हैं, एक वर्ड बचा हमारे पास एब्स्ट्रैक्टेड, इसका मतलब क्या होता है, you are just lacking concentration, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लैकिंग कंसंट्रेशन तो बिल्कुल भी नहीं होगा, तो यहाँ पे इसको जो वर्ड रिप्लेस करेगा that will be option number third, ठीक है। तो यहाँ पे स्केप्टिकल की जगह क्या हो जाएगा, इंटेंट। तो Sufi, you have answered correctly, well done ma'am, very well done. चलिए moving further with other blanks, अब इसको पढ़ते हैं पहले, फिर उसके बाद हम ब्लैंक्स की तरफ जाएँगे। सो हेयर, uh, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Rorke's Drift was a mission station. वो रोर्कीज जो ड्रिफ्ट था that was a mission station near the border. कौन से बॉर्डर के पास, between the British colony of Natal, जो नेटल की ब्रिटिश कॉलोनी थी, और जुलू किंगडम के बीच का, and had been occupied by British troops. जो ब्रिटिश की सेना थी उसने उसको ऑक्यूपाई कर लिया था। When the battle began, जब बैटल शुरू हुई, though only 139 soldiers were ejected there. Eject का मतलब होता है किसी चीज को निकाल देना। तो खाली एक सौ वन थर्टी नाइन सोल्जर्स जो थे वो थे उधर। They had no idea what lay in store. उनको पास कोई आइडिया नहीं था कि क्या चीज है वहां पे। At 4:20 p.m. on January 22, 1879, a force of 4,000 Zulu warriors, 4,000 Zulu warriors जो थे, they began to lay siege to the station. Their intermittent attacks, मतलब लगातार जिसे हम बोलते हैं, were to last for almost 12 hours. 12 घंटे तक वो बैटल चली। So now here you have to select for the blank number 4. What will come here or this word is appropriate over here. यहाँ पे क्या आएगा फोर्थ नंबर ब्लैंक में? तो 139 soldiers were ejected or encamped, secure, evicts or lodge. बताइए what will come here guys? Soldiers को वहां पे क्या किया गया था? इजेक्ट किया गया था। इजेक्ट मतलब होता है निकालना, मतलब, अ, बाहर करना, जैसे हम कहते हैं eject your CD from your laptop, वैसे।
One option, well done champions, क्योंकि सोल्जर्स को इनकैम्प किया गया था किसी जगह, जैसे कोई कैंप लगा दिया जाता है तो ऑलरेडी लोगों को वहां पे इनकैम्प कर दिया गया था। इजेक्ट का मतलब मैंने आपको बता दिया। सिक्योर मतलब होता है कि, अ, सिक्योरिटी, अ, के लिए यूज करते हैं। एविक्ट, एविक्शन जैसे हम नहीं बोलते हैं कि एविक्ट हो जाता है, तो उसके हम बोलते हैं एविक्ट, यानी कि किसी को एक्सप्लेन कर, एक्सपेल कर देना कहीं से, ठीक है। फिर लॉज भी यहाँ पे हो सकता था, अच्छा लॉज भी यहाँ पे हो सकता था, बट यहाँ पे 139 सोल्जर्स वर लिखा है, यानी कि पास्ट टेंस में है, तो देयर शुड बी वर्ब की सेकेंड फॉर्म, इसी वजह से ये नहीं आया और हमारा आंसर आ जाएगा इनकैम्प्ड। क्लियर एवरीबॉडी? आप लोगों ने एकदम करेक्ट आंसर दिया। ए और डी, बिल्कुल रिया आपने सही चूज किया, बट डी इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे वर्ब लगा हुआ है, यानी कि वर्ब की सेकेंड फॉर्म आनी चाहिए और लॉज की यहाँ पे सेकेंड फॉर्म नहीं दी हुई है, ठीक है। Now moving further with the blank number 5। Blank number 5 में यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं, बताइए क्या आएगा। लिखा है at 4:20 PM on January a force of 4000 Zulu warriors began to lay siege to the station. Station बताइए क्या होगा। प्रॉम्प्टिंग, हेल्प, सपोर्ट और अरेस्ट और no correction required. What will come here in blank number 5? Who's gonna answer? Fast everyone, मैंने टाइमर नहीं लगाया है, इसको अच्छे से पढ़ के आंसर करना है। कौन सा आएगा ऑप्शन? 1, 2, 3, 4 और 5। रिया इज सेइंग मैम ई आएगा। ओके रिया। वीके सस्पेंड कह रहे 4 और 3 पॉसिबल। अच्छा चलिए देखते हैं। लिखा हुआ है जो 4000 जुलू वॉरियर्स को क्या किया गया था, दे बिगेन टू ले, तो ले का, ले का यहाँ पे क्या हो गया, ले सीज, मतलब जब क्या होता है वहां पे मिलिट्री फोर्सेस जो है अपनी एसेंशियल सप्लाईज को छोड़ करके, कहते नहीं पूरे चारों तरफ से घेर लेना किसी चीज को, है ना। तो जैसे पुलिस ने कि आप लोगों को चारों तरफ से घेर लिया गया, तो 4000 जुलू वॉरियर्स ने चारों तरफ से पूरे स्टेशन को क्या कर लिया था, घेर लिया था। तो यहाँ पे सीज जो है वो एकदम करेक्ट है, हेंस नो करेक्शन रिक्वायर्ड। यहाँ पे प्रॉम्प्ट नहीं किया है, किसी को हेल्प या सपोर्ट नहीं किया है। यहाँ पे क्या किया उन लोगों ने, घेर लिया था पूरे जुलू वॉरियर्स ने, सो उसे हम बोलेंगे सीज कर लेना, ठीक है। तो seize to the, to lay siege to the station is the correct answer, hence no correction required, यानी कि कोई भी ऑप्शन यहाँ पे फिट नहीं बैठ रहा है। सी जो दिया हुआ है it's an appropriate option given over there, right. Now moving further with the next one, next blanks आपके सामने रहेंगे, इनको पढ़ते हैं। लिखा हुआ है फॉर्चुनेटली फॉर द ब्रिटिश, मतलब ब्रिटिश के लिए फॉर्चुनेटली एक बात ये थी कि although some of the Zulus had old muskets and operative rifles, हालांकि उनके पास ओल्ड पुराने कुछ मस्केट्स पड़े होंगे, कुछ राइफल्स पड़ी होंगी, most were armed only with a short spear called an assegai and a shield made of cow hide. Cow hide से एक शील्ड, मतलब एक प्रोटेक्शन के लिए शील्ड बनाई गई थी। So in weaponry they were no match for the highly enthusiastic soldiers with their or then sophisticated rifles and firepower. अब उनके पास जो हथियार थे उनके बारे में यहाँ बताया गया। आगे बोला गया but the man power advantage, जो मैन पावर थी उसका जो एडवांटेज था that lay massively in favour of the Zulus, वो जुलूस के ही फेवर में थे। बाय 4 AM, सुबह 4 बज गया जब, आफ्टर नियरली 12 आवर्स, 12 आवर्स की ये जो पूरी बैटल चली, attractive wave after wave of attacks involving hand to hand combat, a number of British soldiers lay dead, मतलब खत्म हो चुके थे, they lay dead. Now moving further with the blank number 6, अब यहां पे ये आपको बताना है कि ब्लैंक नंबर 6 में क्या आएगा, क्योंकि लिखा हुआ है some of the Zulus had old muskets and operative rifles. अब ओल्ड मस्केट्स है तो ऑपरेटिव राइफल्स क्या करेक्ट है यहाँ पे? जल्दी से चूज करिए कि यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आएगा, मॉडर्न, एंटिक्वेटेड, फंक्शनल और रीमॉडल्ड। बताइए what will come here. Fast everyone, और जल्दी से एक बार फटाफट से लाइक कर दो और शेयर कर दो भाई, क्या आएगा यहाँ पे। अब क्योंकि ओल्ड मस्केट्स की बात कर रहे हैं, मैं बार बार इस पे फोकस कर रही हूं, तो इसमें आपको पता होगा कि क्या आना चाहिए। ए, अरे बाबा, जब ओल्ड मस्केट्स है तो राइफल भी तो पुरानी होंगी, एंटिक्वेटेड होंगी कि नहीं होंगी? ए कैसे हो जाएगा? मॉडर्न राइफल्स हो जाएंगी उनके पास। कैसे मॉडर्न राइफल्स हो सकती हैं? एंटिक्वेटेड मतलब होता है that is similar to old, है ना, ओल्ड फैशन इसको हम बोलते हैं, ओल्ड फैशन राइफल्स थी उनके पास, ठीक है, फंक्शनल नहीं थी। रीमॉडल मतलब if you are going to change the structure of something, right, तो उसके लिए हम यूज करते हैं। तो हेंस यहां पे हमारा आंसर हो जाएगा option number 2 as the correct answer, कि जो ओल्ड मस्केट थी और एंटिक्वेटेड मतलब पुराने टाइम की जो राइफल्स थी। Most were armed only with a short spear called an assegai and a shield made of cowhide. Now, so in weaponry, अगर हथियारों की बात करें, there were no match for the highly enthusiastic soldiers, मतलब कोई एक मैच नहीं था। तो यहां पे आपको, आपको बताना है कि ब्लैंक नंबर 7 में क्या आएगा, कैलो, आइडियलिस्टिक, इनोसेंट और ट्रेंड सोल्जर्स। कैसे सोल्जर्स की यहाँ पे बात हो रही है, एंथुसियास्टिक और callow. What will be the answer?
Fast everyone. सीधी सी बात है, अगर वेपनरी की बात करें तो उनके पास क्या नहीं थे, कैसे सोल्जर्स नहीं थे? कैलो, आइडियलिस्टिक, इनोसेंट और ट्रेन्ड। ये तो बहुत इजी है। What will come here in the blank? Trained soldiers, exactly. उनके पास क्या नहीं थे? They were no match for the highly trained soldiers, है ना। तो ट्रेन्ड सोल्जर्स की बात यहाँ पे की गई और यहाँ पे इनोसेंट बात की गई। इनोसेंट मतलब ईमानदार, बहुत ही इनोसेंट है ना। Idealistic is totally related to idealism. और कैलो की अगर हम बात करें तो कैलो इज समथिंग इनएक्सपीरियंस्ड, है ना, जिनके पास कोई भी एक्सपीरियंस ना हो या इमेच्योर हो, ठीक है, इमेच्योर हो या इनएक्सपीरियंस सोल्जर। तो इनएक्सपीरियंस सोल्जर्स की बात ही नहीं कर रहे भाई, पुराने उनके पास वेपन्स थे, है ना, राइफल्स एंटिक्वेटेड थी, तो ऑब्वियस सी बात है तो उनके पास कोई भी मैच नहीं था जो हाईली ट्रेन्ड सोल्जर्स थे। Enthusiastic is just full of happiness और एनर्जी, तो एंथुसियास्टिक की बात ही नहीं कर रहे यहाँ पे, ट्रेन्ड सोल्जर्स की बात कर रहे हैं। That is why will fill over here trained soldiers. Correct everyone, yes और नो? बढ़े आगे, चलो now you have to fill blank number 8। Blank number 8 में क्या आएगा जल्दी से बताइए, पहले आप लोग बताएँगे then I will read it out. What will come here और दिस वर्ड इज अप्रोप्रिएट, जो दिया हुआ वर्ड है वो अप्रोप्रिएट है या कोई और वर्ड आएगा? Riya is saying option number B, enchanting. Really? Enchanting का मतलब क्या होता है बेटा? चलो देखते हैं भाई, देख ही लेते हैं। लिखा हुआ है यहाँ पे कि जो मैन पावर एडवांटेज थी that lay massively in favour of, वो जुलूस के साथ ही थी। So by 4 A M after nearly 12 hours, 12 hours लगातार क्या हुई, बैटल हुई ना, तो लगातार अटैक्स हुए ना, तो यहाँ पे एन्चेंटिंग का मतलब अटैक्स थोड़ी ना होता है, अटैक्स का मतलब होता है रिपल्सिंग, यानी कि ड्राइव बैक, जिसे हम बोलते हैं ड्राइव बैक, यानी कि लगातार अटैक होना, उसे हम बोलते हैं रिपल्सिंग। एड का मतलब होता है हेल्प, असिस्टेंस, है ना। एन्चैंट का मतलब होता है जैसे जब कोई, जैसे चैंटिंग करते हैं ना, सॉन्ग कोई गाते हैं, तो यहाँ पे इसको हम बोलते हैं डिलाइटफुली चैंटिंग।
ठीक है, डिलाइटफुली क्या बोलते हैं? चैंट करना किसी चीज को, या चार्म, चार्मिंग भी बोल सकते हैं, डिलाइटफुली चार्मिंग भी बोल सकते हैं। और एक्सेप्टेंस तो मतलब होता ही किसी चीज को एक्सेप्ट करना। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो लगातार 12 घंटे से जो बैटल चल रही थी that was repulsing, repulsing attractive नहीं थी, अट्रैक्टिव नहीं थी। तो यहाँ पे अट्रैक्टिव रिमूव हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा क्या थी? रिपल्सिंग वेव। लगातार अटैक पे अटैक आ रहे थे, आफ्टर, वेव आफ्टर वेव लिखा हुआ है, देखो नाउन प्रीपोजिशन और नाउन, तो wave after wave of attacks, आगे लिखा भी हुआ है अटैक्स, तो अट्रैक्टिव कैसे हो सकता है? और एन्चेंटिंग तो बिल्कुल चार्मिंग अटैक्स होते हैं, अटैक्स कभी चार्मिंग होते हैं, खुद सोचो ना, है ना। सो यहाँ पे आपका चार्मिंग भी नहीं होगा, repulsing is the correct answer, तो हम मार्क करेंगे option number 4 as the correct answer. Is that clear? Is that clear? Yes और नो? चलो आगे देखते हैं, लास्ट ब्लैंक्स 9 और 10, एक बार रीड इट आउट कर ले, रीड आउट कर लेते हैं। Most of the others were exhausted, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो एकदम एग्जॉस्ट हो गए थे। हाँ हाँ बिल्कुल अट्रैक्टिव का अपोजिट भी हो जाएगा सूफी, it's antonym actually. Rapidly running out, uh, out of ammunition and probably no condition to assist another assault, मतलब किसी भी हालत में नहीं थे कि यहाँ पे असिस्ट यानी हेल्प करने की बात करेगी। But they didn't have to, as dawn broke they saw that Zulus were gone, उन्होंने देखा कि जुलूस जा चुके हैं, leaving behind a battleground littered with the dead and dying, और पी-, अपने पीछे युद्ध में जो, अ, लिटर्ड, अ, के तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं, जो, अ, दे वर लाइंग, जो डेड पीपल थे, they were lying over there. According to American military historian Victor David Davis Hanson, मतलब अकॉर्डिंग टू डेविस हैंसन उन्होंने क्या बोला, in the long annals of military his-, uh, history, मतलब अगर हम बहुत समय की बात करें जो मिलिट्री हिस्ट्री में ये पहली बार ऐसा था कि it is difficult to find anything quite, मतलब बहुत ज्यादा कठिनाई भरा ये था कि, अ, रोर्कीज जो ड्रिफ्ट था, where a liberate force, liberate मतलब होता है फ्री, तो फ्री फोर्स तो यहाँ पे नहीं होगा, आउट नंबर्ड 40 टू 1, मतलब 40 में एक बचा, survived and killed 20 men for every defender lost, और कितने 20-20 आदमियों को मारा गया। अब यहाँ पे हमें देखना है 9 ब्लैंक के लिए क्या आएगा, तो आपके सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं। What will come here in blank number 9, assist correct है और ये रिप्लेस होगा, बताइए what will come here. Most of the others were exhausted, बहुत सारे लोग एग्जॉस्ट हो चुके थे, they were rapidly running out of ammunition and probably in no condition, मतलब किसी को वो हेल्प कर, मतलब एक दूसरे को हेल्प करना चाहते भी तो नहीं कर पा रहे थे ना। Option number 3 repel, okay, anyone else? Riya is also saying C. क्या बात है यार, सबके आंसर करेक्ट आ रहे हैं। देव श्रीवास्तव 3, चलो भाई देखते हैं। रिपेल, रिपेल का मतलब क्या होता है? किसी को फोर्स करना, है ना, किसी को क्या करना, फोर्स करना, टू फोर्स समथिंग, है ना, काम करने के लिए किसी को फोर्स करना। तो repel is the correct word और एग्जैक्ट वर्ड और appropriate word to be filled over here, क्योंकि असिस्ट नहीं आएगा, हेल्प एक्सेप्ट उसी का मतलब होगा, सेटिस्फाई से तो कोई मतलब ही नहीं। तो हेंस यहाँ पे आंसर आ जाएगा option number 3 is the correct answer. Repel करना, repel another assault, right. Now moving further with the blank number 10, जो इसका लास्ट ब्लैंक है कि according to American military historian, जो मिलिट्री हिस्टोरियन है विक्टर डेविस हैंसन, उन्होंने बोला कि मिलिट्री हिस्ट्री में it is difficult to find anything quite like Rorke's Drift. So where a liberate force, तो लिबरेट फोर्स होगा, हेल्पिंग फोर्स होगा, बीलिगर्ड, एमांसिपेटिव और isolates. What will come here? Fast everyone, क्या होगा यहाँ पे? जल्दी से फटाफट बताना है सबको। Okay, Dev Srivastava have answered option number 2. Well done. Well done. 2 or 3. See again. Emancipative. Really? Emancipative होगा। देखो, हेल्पिंग मतलब क्या होता है? किसी की हेल्प करना, ठीक। बीलिगर्ड की बात करें, ठीक है, बीलिगर्ड वर्ड आपने vocabulary में भी पढ़ा होगा। बीलिगर्ड का मतलब क्या होता है? किसी को बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन में छोड़ देना, है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि to put in a very difficult situation, किसी एक कठिनाई भरी सिचुएशन में छोड़ देना। क्या बात कर रहे थे यहाँ पे? It is difficult to find anything quite like Rorke's Drift where a liberate force, यानी कि जो बीलिगर्ड फोर्स थी दैट आउट नंबर 40 टू 1, मतलब शायद ही कोई बचा होगा। अच्छा, कल ही सर्च किया था, तो इसका मतलब ही यही होता है कि to put in a very difficult situation. अब बात करते हैं इमेंसिपेटिव की। इमेंसिपेटिव और लिबरेट क्या है? एक दूसरे के सिनोनिम है, है ना। किसी को फ्री कर देना, है ना, या रिलीज कर देना इज इमेंसिपेटिव। अब बात करते हैं आइसोलेट। आइसोलेट का मतलब भी तो होता है अकेला, आइसोलेशन जैसे सुनते हैं तो आइसोलेट का भी मतलब क्या होता है? अकेला। तो यहाँ पे जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन फिल होगा वो जब किसी को डिफिकल्ट सिचुएशन में आप छोड़ दे तो उसे हम बोलते हैं बीलिगर्ड। तो यहाँ पे आ जाएगा where a beleaguered force outnumbered 40 to 1 survived and killed 20 men for every defender lost. So that was all about today's cloze test, जो हमने cloze test में सीखा। passage को पढ़ के डायरेक्टली वर्ड्स को पुट आउट करना, और आपने इसको इजीली किया है, ठीक है। तो are 35 questions in English but in descriptive writing essay is left incomplete, essay and letter came, please श्योर श्योर श्योर, बहुत जल्द इस सैटरडे को रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के साथ साथ, अगर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है तो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग और एसे राइटिंग से रिलेटेड सेशन हम जरूर लेकर के आएंगे। उसमें हम बात करेंगे कि उसको कैसे लिखना है, क्या टिप्स होनी चाहिए, क्या पॉइंट्स माइंड में होने चाहिए और कितना कंसाइज और कितना डिटेल्ड इंफॉर्मेशन हमें उसमें प्रोवाइड करनी चाहिए। ये सारी चीजें हम आपको बताएंगे। cloze test आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ऐसे ही हमें प्रैक्टिस करना है। उसके अलावा कल हम पढ़ने वाले हैं पैसेज कंप्लीशन, तो पहले से अपने आप को रेडी रखिएगा, है ना, मोटिवेटेड रहिएगा, क्योंकि पैसेज कंप्लीशन के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जरूर आते हैं। खाली आप लोगों को प्री एग्जाम तो देना नहीं है, खाली प्री एग्जाम तो देना नहीं है, मेंस भी देना है, उसमें इसका काफी इंपॉर्टेंट रोल होता है। एंड समटाइम्स प्री में भी एक क्वेश्चन इसका आ जाता है। पैसेज कंप्लीशन में एक आपका पैराग्राफ दिया होता है और कुछ ब्लैंक दे दिया होता है, उसके अगेंस्ट आपको दिए होते हैं ऑप्शंस, जिन ऑप्शंस को अप्रोप्रिएट आपको चूज करके अपने ब्लैंक में फिल करना होता है। तो पैसेज कंप्लीशन के साथ हम कल कुछ ग्रामर ट्रिक्स फिर से रिकॉल करेंगे, ठीक है, कुछ ग्रामर ट्रिक्स भी हम पढ़ेंगे रूल्स के साथ, यानी कि ट्रिक्स और रूल्स दोनों ही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे क्लास में कल पैसेज कंप्लीशन के साथ ही। सो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ, ठीक है। और टाइमिंग आप सभी को पता है, जितने भी नए हैं चैनल पे जरूर सेशन को लाइक और शेयर कर दें। उसके अलावा 10:30 AM पे डेली मेरे साथ जुड़ना है आपको इंग्लिश के इस सेशन में, जिसमें आप लोगों की होगी धमाकेदार practice with passage completion and with some grammar rules. और अगर सेशन समझ में आया है और अच्छा लगा है so don't forget to give a big thumbs up, put this bell icon, जिसमें आपको क्या कर मिलेगा, नोटिफिकेशंस टाइम पे मिल जाएंगे कि कौन सी क्लास कितने समय होती है। और till then thank you and have a great day ahead.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.